सब्सक्राइब करें सब Hindi news चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन ताकि आपको मिले ताज़ा खबरें सबसे पहले।
रामनवमी जुलूस को लेकर बिहार के नालंदा जिले में भड़की हिंसा अभी पूरी तरह से शांत भी नहीं हुई है कि अब नवादा जिले में हिंसा भड़क गई है। नवादा में बजरंगबली की मूर्ति तोड़े जाने को लेकर दो समुदाय के बीच काफी झड़प हो गई है। बात बढ़ते बढ़ते हिंसा में तब्दील हो गई। इस हिंसा में कई गाड़ियों के शीशे तोड़े गए हैं। हालात को काबू में लाने के लिए पुलिस ने अभी तक 10 राउंड की फायरिंग की है। बताया जा रहा है कि देर रात नवादा बाईपास पर बजरंगबली की मूर्ति को तोड़ दिया गया था, जिसके बाद से ही हालात बेकाबू होते चले गए। गौरतलब है कि मूर्ति तोड़े जाने के बाद गुस्साए स्थानीय लोगों ने गाड़ियों को तोड़ने के अलावा कई दुकानों में भी आग लगा दी। जिला प्रशासन ने सुरक्षा व्यवस्था को देखते हुए इंटरनेट सेवा पर रोक लगा दी है। बता दें कि रामनवमी के मौके पर बिहार में फैली हिंसा की चिंगारी अब राज्य के छह जिलों में पहुंच गई है। कई इलाकों में धारा एक सौ चवालीस लागू की गई है। गौर करने वाली बात है कि पिछले चार दिनों में समस्तीपुर, मुंगेर, औरंगाबाद, नालंदा, भागलपुर और अररिया में हालात बिगड़े हैं। भागलपुर के नाथनगर इलाके में हिंसा फैलाने के आरोपी अर्जित शाश्वत के खिलाफ गैर जमानती वारंट होने के बावजूद अभी तक कोई कार्यवाही नहीं हुई है।